हाल में जो लोकसभा चुनाव हुए उस पर नेशनल इलेक्शन वॉच ADR ने एक महत्वपूर्ण रिपोर्ट जारी की है। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ एसवाई कुरैशी हैं, भारत के पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त। आपने तथ्य देखे हैं और बहुत सारे महत्वपूर्ण तथ्य उन्होंने अपनी रिपोर्ट में सार्वजनिक किए हैं। क्या सवाल खड़े होते हैं अगर किसी भी संसदीय क्षेत्र में जितने लोगों ने मतदान किया और जितने लोगों के मतों की गिनती की गई, अगर उसमें अगर अंतर है तो इस पे क्या सवाल खड़े होते हैं?
देखिए, मैं हैरान हूँ कि ये अ, सवाल उठे हैं और ये जैसे कि छोकर साहब ने कहा 2019 में पहली बार सवाल उठे थे और उस पर जो जवाब मुझे इलेक्शन कमीशन के अफसरों से सुनने को मिलते थे, मुझे अफसोस भी होता था, गुस्सा भी आता था कि नहीं जी टाइम लगता है।
हम्म।
टाइम लगने का क्या मतलब है? एक तरफ तो हम कहते हैं दुनिया के बिगेस्ट एक्सरसाइज हम करते हैं वो कितनी स्मूथली करते हैं, तो अगर दुनिया का बिगेस्ट इलेक्शन है तो हम ये कहते हैं कि जी सत्तर फीसदी इलेक्शन अच्छा कराएंगे और थर्टी परसेंट हमारे बस के बाहर है, क्या मतलब है?
हम्म।
अच्छा, ये जो फिगर्स हैं, ये डेटा है, इसमें एक की चेंज होने की गुंजाइश नहीं है।
हम्म।
जैसे आप आपके बैंक के अकाउंट में जो छोकर साहब ने कहा एक रुपया ज़्यादा है, एक रुपया कम भी हो गया तो ज़रूर कहीं ना कहीं हिसाब में गलती है, वो चेक करनी होती है।
हम्म।
It has to be exact.
हम्म।
तो वोट पड़े, सपोज एक बूथ में छः सौ पैंतालीस वोट पड़े, अब ये छः सौ पैंतालीस सैक्रोसेंट है, छः सौ पचास, छः सौ पचपन ये बन ही नहीं सकते, ये छः सौ तीस रह जाए, ये हो ही नहीं सकता, ये कैसे हो सकते हैं?
हम्म।
तो और ये रियल टाइम डेटा होता है, जिस दिन वोट पड़ रहा होता है तो उस वक्त एक तो फॉर्म सेवनटीन है, उसमें तो जो जैसे जैसे आप जाते हैं वोट करते हैं उनका नाम और नंबर लिखे जाता है कि पहला वोटर आप हैं, तीन दूसरा वोटर मैं हूँ, और हम इस तरह लिखते जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तीन बजे कोई अफसर आता के पूछता है कितने वोटिंग हो चुकी है, तो वो फ़ौरन आखिरी लाइन देख के बता देगा कि साहब साढ़े पाँच तो पड़ चुके।
हम्म, हम्म, हम्म।
एंड में जो at के at the end of the day सिर्फ एक फिगर है जो चेंज हो सकती है, टेंटेटिव होती है, जो मानी जाती है कि हमारे वक्त में तो होता था कि साढ़े पाँच बजे वो पोलिंग ख़त्म होती थी, तो हम छः बजे एक
हम्म।
प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, हमारे ऑफिसर करते थे, और वो ये बताते थे कि एंड ऑफ द पोल तक कितने वोट पड़ गए।
हम्म।
साथ साथ वो ये कह दिया करते थे कि भाई ये फाइनल फिगर नहीं है, क्योंकि अभी भी सैकड़ों बूथ पे लोग लाइन में लगे हुए हैं, क्योंकि जैसा कि रूल लोगों को मालूम होना चाहिए कि जो इस बार एक दो जगह से शिकायत आई कि अगर छः बजे पोल ख़त्म होता है और छः बजे सौ लोग भी लाइन में हैं तो उनका वोट डलवाए बिना पोलिंग बूथ बंद ही नहीं हो सकता।
हम्म।
तो वो जो फिगर आएंगे बाद में छः बजे के बाद पोल होने वाली, बस उसकी वजह से फिगर चेंज होगी। तो वो बता देते हैं कि अगर सिक्सटी फाइव परसेंट हम पोलिंग हम बता रहे हैं, ये टेंटेटिव है, एक दो परसेंट बढ़ ही जाएगी, घट नहीं सकती। बढ़ेगी ना, क्योंकि लोग तो लाइन में खड़े हुए हैं, लोग लाइनों से निकल के थोड़ी जा रहे हैं। घटने का तो कोई मतलब ही नहीं। और बढ़ने का रीज़न सिर्फ ये कि अभी लोग जो लाइन में थे वो बाद में बाद तक वोट देते रहते। तो इसके अलावा फाइनली जो मशीन के अंदर वोट पड़ गया at the end of the day, suppose आप समझिए सात सौ बावन वोट पड़े, तो उस वो सबको जहाँ पे पोलिंग एजेंट बैठे हुए हैं उनको मालूम है और उनको दिखा दिया जाता है, सेवनटीन ए से भी पता लग जाता है, तो वो सेवनटीन सी में उसकी समरी लिख दी जाती है कि इस बूथ में सात सौ बावन वोट पड़े, और उस पर जो लोग एजेंट बैठे हुए उनके दस्तखत होते हैं।
हम्म। हम्म।
उसके बाद उस मशीन को सील किया जाता है, तीन सील्स हैं, उसके ऊपर एक पेपर सील है जिसके जो चारों तरफ मशीन की लपेटी जाती है, जिसके ऊपर यूनिक नंबर है, जैसे कि आपके नोट के ऊपर होता है, और वो छपती भी करेंसी प्रिंटिंग प्रेस में ही है, ता, ताकि उसको अगर कोई छेड़छाड़ करने की कोशिश करे तो वो फट जाएगी और उसके बाद उस मशीन को हम गिनेंगे ही नहीं, ठीक है ना।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
अब सात सौ बावन वोट सात सौ तिरपन कैसे हो सकता है? और दूसरी ये कि इसको हम आपको पाँच दिन बाद बताएंगे, ये कैसे हो सकता है? क्योंकि सात सौ बावन जो वोट पड़े, जब तक वो पोलिंग एजेंट को बता न दे और वो फॉर्म भर के फॉर्म सेवनटीन सी दे न सके, पोलिंग ऑफिसर बूथ को बंद नहीं कर सकता। पोलिंग वो जो अपने घर ही नौ बजे दस बजे वो जब जाएगा, जब आपको ये फॉर्म दे दे। दस लाख बूथ हैं, कम से कम दो पोलिंग एजेंट मान के भी अगर चले तो 20 लाख लोगों को उस दिन का रियल टाइम डेटा मिल जाना चाहिए, जो मिलता ही है। इक्का दुक्का कहीं से शिकायत आ जाए कि नहीं मिला, जो आप आ भी जाता है, लेकिन चलो वो लोकल कोई नलायकी मान लें, लेकिन जो एग्जैक्ट डेटा जो पहले दिन ही जनरेट हो गया, रियल टाइम में पब्लिक हो गया, उसमें डिस्क्रिपेंसी, उसमें तब्दीली कैसे आ सकती है?
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। पर इसी सवाल पे आपको लगता है कि जो तथ्य, जो report national election watch ADR ने जारी किया है, इस पर अब चुनाव आयोग को भी इस पर स्पष्टीकरण देना चाहिए कि क्यों ऐसा हुआ? अगर डिस्क्रिपेंसी है तो उसकी वजह क्या थी?
देखिए, इसका स्पष्टीकरण चुनाव आयोग ही दे सकता है और उसको बिल्कुल देना चाहिए। ये उसका डिस्क्रिशन नहीं है कि भाई मूड आया तो दे देंगे या वरना नहीं देंगे, उनका जिम्मेदारी है, उनको उस कुर्सी पे बिठाया गया है इसी कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ से जिम्मेदारी डाल के कि एक ईमानदारी का फ्री एंड फेयर इलेक्शन और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराएंगे।
हम्म।
उस ट्रांसपेरेंसी का हिस्सा है कि वो ज़रा भी डिस्क्रिपेंसी को पॉइंट आउट करे, उसको फ़ौरन, इससे पहले कि लोगों के दिमाग में जाए गलतफहमी, उसके जवाब आना चाहिए।
हम्म।
ये दो, दो हज़ार उन्नीस में भी होता है, चुप्पी साध ली, या ये कह दिया जी बहुत बड़ा डेटा है, पाँच महीने में, कभी कहते हैं छः महीने में आता है, कभी दो, हमने भी इलेक्शन कराए उसी दिन वो फिगर रिलीज होती थी, अगले दिन तक वेट नहीं करने का कोई, कोई मतलब ही नहीं था। तो ये बहुत गैर जिम्मेदारी है। और मुझे फिर हैरानी है कि ये केस तो 2019 से सुप्रीम कोर्ट में गया हुआ है।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन से ज़्यादा नेशनल इम्पोर्टेंस का एक्शन क्या हो सकता है, क्या एक्टिविटी हो सकती है, जहाँ पे पूरे देश की डेमोक्रेसी का दारोमदार है और उसकी बुनियाद है, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट को टाइम ना मिले।
हम्म। हम्म।
जब जब डेट लगाएंगे छः महीने में, साल भर में, पाँच साल में, ये क्या मतलब है? सुप्रीम कोर्ट भी जवाबदेह है इसका। ये इसको इशू को तो फ़ौरन क्लिंच करना था। अगर 2019 में क्लिंच कर दिया होता तो 2024 में ये प्रॉब्लम ना आती।
इस बार भी प्रोफेसर जगदीप चोकर ने कहा है कि हमने ये तय किया है कि जब भी सुनवाई होगी इस हमारी याचिका पर, तो हम अगर तो हम एक दिन पहले एक एफिडेविट सुप्रीम कोर्ट में जमा करेंगे और ये जो नए तथ्य हैं 2024 के चुनाव को लेकर ये सुप्रीम कोर्ट के सामने रखेंगे।
अगर होगी। जी बिल्कुल, उन्होंने ठीक कहा कि देखिए इसका फैसला अव्वल तो इसका ये इसका फैसला इलेक्शन कमीशन के हाथ में ही है कि सच खुद ही सच सच फिगर सामने कर दें और डिस्क्रिपेंसी क्यों हुई, एक एक डिस्क्रिपेंसी का का एक्सप्लेनेशन दे कि ये हुई तो इस वजह से कम हुआ तो इसलिए हुआ, ज़्यादा हुआ तो हुआ, एक एक का हिसाब चाहिए, जनरल हवा में बात नहीं चलेगी।
पाँच सौ अड़तीस कंस्टिट्यूएंसीज हैं।
पाँच सौ अड़तीस को पूरा देश ही है, तो इसलिए सबसे पहले तो इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन को अपनी जिम्मेदारी को समझना इसलिए चाहिए कि वो नहीं तो सुप्रीम कोर्ट देखेगी, सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन को लताड़ भी सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या जो उस पर वो कहेगी, क्या उनको बुरा भला कह सकती है कि तुमने ये नालायकी की और इनएफिशिएंसी की या जवाब क्यों नहीं दे रहे हो। तो अपनी इज्जत अपने हाथ, आपने कि जो पावर आप ही की है, कॉन्स्टिट्यूशन ने आपको दी है, और सुप्रीम कोर्ट से ज़्यादा आपके पास पावर है, बल्कि बहुत सारे इलेक्टोरल मैटर जब जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में भी तो वो इलेक्टोरल वाला पार्ट जो है वो हमको रेफर इलेक्शन कमीशन को रेफर कर देते हैं कि ये इसका जवाब आप दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
मिसाल के तौर पे एक दफ़ा मायावती जी के ख़िलाफ़ एक ये हुआ था कि इन्होंने बहुत सारे पार्क वार्क बनाया, बड़ा खर्चा हुआ, सुप्रीम कोर्ट में गया, और उसमें ये भी था कि इनकी इस वजह से इनकी सिंबल जो है पार्टी की छीन ली जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम फालतू खर्चा हुआ खर्चा हुआ इसका तो फैसला करेंगे, लेकिन सिंबल इलेक्शन का मामला है, ये इलेक्शन कमीशन डिसाइड करे। तो हमको रेफर किया, वी हम लोग अदालत की तरह बैठ के हमने एक अदालती फैसला दिया कि हमने उनकी सिंबल न छीनने का फैसला किया कि गलती थी, लेकिन हमने एक लिबरल व्यू लेके, तो बताना मैं ये चाह रहा हूँ कि इलेक्शन रिलेटेड मैटर्स का ये फाइनल अथॉरिटी तो इलेक्शन कमीशन ही है, और अगर वो एक्शन नहीं लेती उसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट में जाए तो ये रिस्क लेना कि आप सुप्रीम कोर्ट क्या व्यू लेती है उसका तो कुछ पता गारंटी नहीं ना, तो उससे इलेक्शन कमीशन को भी डरना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
तो और आपने ऐसा मौका एक थर्ड पार्टी को यानी सुप्रीम कोर्ट को क्यों दिया कि वो आपके की ऐसी तैसी करें अदालत में। तो इसलिए इस पे जवाब न देना, चुप रहना, ये तो मैं हैरान हूँ। हमने भी इलेक्शन, हम भी छः साल इलेक्शन कमीशन में रहे और कितने लोग हैं उनसे पूछिए, 2019 से पहले कभी भी नहीं होता था ये। उसके बाद तो ये डेटा एकदम इतना ज़्यादा हो गया कि हम कई दिन में पता लगेगा, ये पता ही नहीं लगेगा, हम नहीं बताएंगे। ये क्या मोमल बात है।
हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो गुड़गांव से मेरे कैमरा सहयोगी मोहम्मद मुरसलीन के साथ हिमांशु शेखर, NDTV India.